नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि intagesic tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, intagesic tablet को कैसे लेना चाहिए और intagesic tablet की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि intagesic tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। intagesic tablet का उपयोग बुखार होने पर, शरीर में दर्द होने पर और सूजन को कम करने के लिए intagesic tablet का उपयोग किया जाता है। यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वजह से सूजन आ गई है तो intagesic tablet दर्द के साथ-साथ सूजन को भी कम करती है। intagesic tablet का उपयोग शरीर की मांसपेशियों में दर्द होने पर, शरीर की हड्डियों व शरीर के जोड़ों में दर्द होने पर, सिरदर्द होने पर, बुखार होने पर, दांतों में दर्द होने पर, कमर के दर्द, कान के दर्द और गले के दर्द आदि कंडीशंस में intagesic tablet का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा महिलाओं में मासिक धर्म के दौरान भी दर्द से राहत पाने के लिए intagesic tablet का उपयोग किया जाता है। Side Effects की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में intagesic tablet की वजह से कोई Side Effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में intagesic tablet की वजह से कुछ Side Effects हो सकते हैं, जैसे बदहजमी होना, पेट में दर्द होना, पेट में जलन होना, कब्ज होना, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, त्वचा पर खुजली होना, त्वचा पर रैशेस होना, भूख कम होना, दस्त होना और लिवर एंजाइम बढ़ सकते हैं। ज़्यादा लंबे समय तक या ज़्यादा डोज में intagesic tablet को लेने से किडनी व लिवर डैमेज हो सकते हैं और शरीर में खून की कमी हो सकती है। इसके अलावा लंबे समय तक यानी लगातार कई महीनों या कई सालों तक intagesic tablet का सेवन करने की वजह से पेट में ब्लीडिंग होने का, दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को Subscribe करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि intagesic tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। intagesic tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर intagesic tablet को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं। कुछ व्यक्तियों को डॉक्टर केवल दर्द होने पर ही intagesic tablet को लेने की सलाह देते हैं। intagesic tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको intagesic tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि intagesic tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। पेट में अल्सर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किडनी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर intagesic tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना intagesic tablet को नहीं लेना चाहिए। intagesic tablet के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि intagesic tablet के साथ शराब का सेवन करने की वजह से पेट में ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है। intagesic tablet मां के गर्भ में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए intagesic tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। और स्तनपान करा रही महिलाओं में intagesic tablet मां के दूध में थोड़ी सी मात्रा में निकलती है, लेकिन इसकी वजह से दूध पीने वाले बच्चे में अभी तक कोई साइड इफेक्ट्स नोटिस नहीं किए गए हैं। इसलिए जरूरत पड़ने पर स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर intagesic tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका intagesic tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।